एक मुख्य Comment तो आ रहा है बीएड फाइनल और BSTC फाइनल में जो बच्चे हैं उनको लेकर कि वो शामिल होंगे या नहीं, क्योंकि अब उनकी परीक्षाएं आगे जा चुकी है। अब दोस्तों इसी के साथ ही परीक्षा तिथि, परीक्षा तिथि के कारण वो आगे गई है, इसी के कारण वो बीएड वाले हैं वो गड़बड़ा गए हैं। अब देखिए दोनों बातें, दोनों के उत्तर मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। एक बार आप वीडियो को लाइक कर देना, Share कर देना और SUBSCRIBE चैनल को जरूर करें। सही सटीक और विश्वसनीय खबरें आपको यहाँ पर मिलती रहे, संस्कृत व्याकरण की क्लासें मिलती रहे। आप संस्कृत व्याकरण की शिक्षण विधि आपको यहाँ पर मिलेगी। तीन क्लासें आपको हो चुकी है, आज कल ही मैंने शाम को अपलोड कर दी है। दोस्तों आराम से वीडियो देखिए, क्रम से वीडियो देखिए, फटाफट रिवीजन कीजिए और टेस्ट सीरीज हर टॉपिक के आपको तीस तीस परसेंट मिल रहे हैं। तो आप मनोविज्ञान के लिए, संस्कृत के लिए, आप सभी सब्जेक्ट के लिए तीस तीस परसेंट मिल रहे हैं, तो आप वो भी टेस्ट सीरीज मॉडल पेपर दे सकते हैं। दोस्तों बात करें परीक्षा तिथि को लेकर, लगभग पूरी संभावनाएं बन चुकी है परीक्षा तिथि आगे जाने की, क्योंकि कोरोना का जो काल है ये ये कोरोना दिनों दिन बढ़ता जा रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं ये रिक्वेस्ट आपसे करूंगा कि आप अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखें। काम हो तभी बाहर निकलें और वो भी बहुत सी सावधानी के साथ। अब परीक्षा तिथि को लेकर संभावना ये बढ़ चुकी है कि परीक्षा तिथि आगे जाएगी, क्योंकि अभी तक ये जो रीओपन होने थे फॉर्म वो भी नहीं हो पाए हैं। अप्रैल की बात थी और आज अप्रैल लगभग निकल चुका है। तो दोस्तों लगभग पूरी संभावनाएं बन चुकी है परीक्षा तिथि आगे जाने की। आप जहां भी हैं, जैसे भी हैं, ध्यान रखते हुए, कोरोना का ध्यान रखते हुए, सावधानी बरतते हुए अपनी तैयारी कंटिन्यू रखना सबसे प्लस पॉइंट वही होगा जो इस दौर में अपनी तैयारी चालू रखेगा। किसी भी प्रकार से आपकी तैयारी में गैप नहीं आना चाहिए। अभी आपको बीस जून को मानकर ही तैयारी करनी है। परीक्षा आगे जाएगी तो आपको रिवीजन का समय मिलेगा, आगे नहीं जाएगी तो आप बेनिफिट, लेकिन पूरी संभावना है परीक्षा तिथि आगे जाने की, सितंबर के लगभग चांस बन रहे हैं। तो अभी फॉर्म रीओपन ही नहीं हुई है, इसलिए हमें अंदाज़ लगा रहे हैं कि परीक्षा तिथि आगे जाएगी। लेकिन आपको रिवीजन करते हुए जो पहली बात तैयारी करें वो आपको बीस जून तक पूरा सिलेबस बहुत ही अच्छे तरीके से कवर करना है। और जो दो या तीन बार सिलेबस कर चुके हैं, बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जो एक बार, दो बार, तीन बार रिवीजन भी कर चुके हैं, उनसे भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप अपनी तैयारी कंटिन्यू रखनी। आप ये मत सोचना कि मेरे दो बार हो गया है रिवीजन, तीन बार हो गया है, लेकिन जब तक आप किसी भी टॉपिक आपको आ रहा है तो उसको फास्ट पढ़ लीजिए, आप फटाफट मुख्य मुख्य बातें पढ़ लीजिए, लेकिन उस राउंड में आपको वो तैयारी चलवानी है। अब आप मॉडल पेपर टेस्ट सीरीज देखकर देखते हैं कि मेरे इस टॉपिक से आपके प्रश्न गलत हो रहे हैं, तो उस टॉपिक को आप बहुत अच्छे तरीके से कवर करिए वापस। तो आपको ये बात हो गई। अब बीएड और BSTC जो फाइनल में है उनके जो कमेंट्स आ रहे हैं उनके लिए बता दूं कि इसका नियम क्या है कि आपके REET के रिजल्ट से पहले बीएड फाइनल या आपके BSTC फाइनल का रिजल्ट आना चाहिए। तो दोस्तों REET लगभग संभावना आगे जा चुकी है। REET आगे जाएगी तो उससे पहले पहले आपकी एग्जाम भी हो जाएगी। तो REET का रिजल्ट आने से संभावना ये भी बन रही है कि आपका भी रिजल्ट आ सकता है, क्योंकि अभी आपका संभावना इस बात से कम बन रही है क्योंकि आपका जो है वो इंटर्नशिप जो आपकी है वो भी नहीं हो पाई है। इंटर्नशिप के कारण आपको समय ज़्यादा लग सकता है, लेकिन नियम जो है कि REET के रिजल्ट से पहले आपका रिजल्ट आना चाहिए। लेकिन एक संभावना ये भी बन रही है कि जब दोबारा विज्ञप्ति आएगी, दोबारा विज्ञप्ति आपको पता है कैसे आएगी, दोबारा विज्ञप्ति इस प्रकार से आती है कि जैसे REET का रिजल्ट आ गया उसके बाद दोबारा विज्ञप्ति आएगी बीकानेर निदेशालय द्वारा। अब उसमें जो REET का रिजल्ट आया था उसमें साठ परसेंट जिसके बन रहे हैं उन साठ परसेंट से ऊपर ऊपर वालों की मेरिट निकालेंगे सब्जेक्ट के आधार पर। तो वो जो मेरिट निकालने के लिए दोबारा फॉर्म अप्लाई के लिए जो विज्ञप्ति आएगी, वो जो फॉर्म चलेंगे उस फॉर्म की लास्ट डेट तक, जो लास्ट डेट होगी उस फॉर्म की विज्ञप्ति की, उस तक आपका रिजल्ट आना चाहिए। तो दोस्तों आपको मैं ये बता दूं, बीएड फाइनल, BSTC final जो भी हैं, आप एग्जाम आराम से दीजिए, नो टेंशन होकर दीजिए, तैयारी करते रहिए। आपके लिए अच्छा समय है कि परीक्षा आगे गई है तो आप अच्छे से तैयारी भी कर सकते हैं। लेकिन आपको नो टेंशन ये दिमाग से निकाल देना है कि आपको बाहर करेंगे, पूरी संभावनाएं आपको अंदर करेंगे, क्योंकि न तो आपकी कमी है न किसी कॉलेज की कमी है, कमी है ये गलती है तो केवल इस महामारी की। गवर्नमेंट न तो गवर्नमेंट कुछ कर सकती है न आप कुछ कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट ये आपको मौका जरूर देगी कि आपको भी शामिल करे। तो नो टेंशन होकर तैयारी कीजिए। परीक्षा तिथि लगभग संभावनाएं आगे है, लेकिन आपको एक बार पूरा जो भी नई तैयारी कर रहे हैं तो आपको बीस जून से पहले पहले, दस दिन पहले, दस जून तक या आप जून स्टार्टिंग तक आप सिलेबस कवर कीजिए। उसके बाद टेस्ट सीरीज मॉडल पेपर दीजिए। अब टेस्ट सीरीज और मॉडल पेपर आप उस प्रकार से दीजिए कि जो जो आपके प्रश्न गलत हो रहे हैं, जहाँ से आपको ऐसा लग रहा है कि ये टॉपिक मेरा कमज़ोर है, वहाँ से उन टॉपिक्स को विशेष रूप से तैयार करते रहिए। और दोस्तों जिनके दो या तीन बार सिलेबस हो गया है वो आराम से रिवीजन कीजिए, मॉडल पेपर दीजिए। और दोस्तों एक बार इस चैनल से जरूर जुड़ें। आपकी संस्कृत व्याकरण पूरी हो चुकी है, शिक्षण विद्या हमने स्टार्ट कर दी है और उसके बाद हम मनोविज्ञान की टेस्ट सीरीज चला रहे हैं। आपको यहाँ पर मिल रहा है तीस का तीर नाम से टेस्ट सीरीज है, तीस का तीर, यहाँ से तीस परसेंट आपको देखने हैं कितने मेरे सही हो रहे हैं। आपके यदि बीस से पच्चीस, पच्चीस के लगभग सवाल सही हो रहे हैं, बीस, बाईस, तेईस बहुत अच्छे हैं दोस्तों। मेरे खुद के मनोविज्ञान में तेईस परसेंट सही हुए थे। तो नो टेंशन, अगर आपके तेईस, बाईस, चौबीस सवाल हो रहे हैं सही तो बहुत अच्छे हो रहे हैं, और उससे ज़्यादा हो रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। तो वो भी आप ट्राई कर सकते हैं कितने नंबर बन रहे हैं। संस्कृत टेस्ट सीरीज ये लिंग ज्ञान होने के बाद और उसके बाद हमारा विशेषण विशेष एक टॉपिक और बचा है, उसके बाद टेस्ट सीरीज शुरू करें हर टॉपिक के तीस परसेंट। इसलिए चैनल से जरूर जुड़ें, एक बार लाइक करें, Share करके सपोर्ट जरूर करें। और दोस्तों मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में लिंग ज्ञान के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।